मन्च परपस्ति साथियो अधास सत्रुजी के साथ सामिल हुए सभी कारेकरता भाईयों बैनों और मिडिया के मित्रों आज भारती जन्दा पार्टी के लिए और विशेश कर भारती जन्दा पार्टी के जम्मु कस्मिर युनिट के लिए बहुत हर्स का विशेश है कि जम्मु कस्मिर के प्रथम परिवार के सबसे बड़े सदस्य आज भारती जन्दा पार्टी में सामिल हुए हैं पार्टी की और से मैं रदय से उनका स्वागत करता हूँ और आने वाले जम्मु कस्मिर के चुनाव में इससे भारती जन्दा पार्टी तो निश्ची त्रूप से मजबुत होगी ही मगर एक प्रकार से एक ट्रेंड का ध्यूतक भी है कि जम्मु कस्मिर की जन्दा की सो और जा रही है अजाज सत्रूजी के आने से पार्टी की संभावनाओं को पार्टी के मौरल को पार्टी के कारकरताओं के मौरल को बहुत बड़ा बल मिला है और मैं आज जम्मु कस्मीर रियासत के सभी अच्छे लोग जो जम्मु कस्मीर के अंदर रश्टाचार विहिन सरकार चाते हैं, परिवारवात से मुक्ति चाते हैं और एक जम्मु कस्मीर राष्टिय प्रवाह के साथ चले ऐसी जिन लोगों की इच्छा है वो सभी लोगों क को आहवान करना चाहता हूं कि अजास सत्रू जी की तरह तुरंथ ही नीड़ने करे और भारती जनता पार्टी जोइन करे मैं रदय से अजास सत्रू जी और उनके परिवार का और उनके सभी साथियों का भारती जनता पार्टी में स्वागत करता हूं धन्यवाद आदरनिया प्रदान जी, आदरनिया डॉकसाब, आदरनिया हमारे मंच में आए मेंबर पार्लिमंट जुगिल किशोर जी, अविनाज जी, आदरनिया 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 जी, आ झाल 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 झाल